कि उस बॉक्स में जो यूनिट है उसमें सात लोग कनेक्शन और लोग ले सकते हैं। अगर लोगों को दूसरे मेरे ही बिल्डिंग में, मेरी सोसाइटी में और लोगों को चाहिए तो उन्हें अलग अलग यूनिट, आउटडोर यूनिट नहीं लगाना पड़ेगा।
दोस्तों यहाँ पे एक तड़कती फड़कती न्यूज़ निकल कर आ रही है जियो की तरफ से। तो अगर आप जियो के air fiber लेना चाहते थे तो एक अच्छी न्यूज़ है एंड ये आपके लिए अच्छी न्यूज़ है या बुरी आप वो तैयार करना, मैं बस आपको जो भी न्यूज़ है वो आपको बता देता हूँ। तो पहले हमें सुनने में ये आ रहा था कि जियो का जो air fiber होने वाला है उसमें सेटअप क्या होगा कि सबसे पहले तो आपकी छत में एक आउटडोर यूनिट जो है मॉडम लगाया जाएगा एंड उस मॉडम से एक यहाँ पे वायर आएगी जो कि आपके घर में जो राउटर होगा उसमें लगाया जाएगा एंड उसके बाद आप इंटरनेट को यूज़ कर पाओगे, ठीक है। बट अभी थोड़ा सा चेंज किया जा रहा है, मतलब ऐसा सुनने में आ रहा है कि यहाँ पे क्या होगा ना कि आपके छत में एक आउटडोर यूनिट लगेगा या फिर हो सकता है कि पोल में आउटडोर यूनिट को लगाया जाए एंड उसमें से टोटल सेवेंथ लोगों को, मतलब सात लोगों को कनेक्शन दिया जा सकेगा, ठीक है। मतलब एक तरह से बोल सकते हो मल्टीपल कनेक्शन दिया जाएगा एक ही आउटडोर यूनिट से, यानी कि आपके घर में आउटडोर यूनिट नहीं लगेगा। जिस तरह से Jio fiber में होता है कि आपके घर में केबल आती है पोल से, उसी तरह का कुछ यहाँ पे सिस्टम आप लोग को देखने को मिलने वाला है। एंड यहाँ पे टेंशन की कोई बात नहीं है, अगर आप गाँव वगैरह में रहते हो तो वहाँ पे भी ये चीज़ काम करेगा, ठीक है। तो अभी कुछ हमारे सामने इमेजेस आई हैं जिससे यही साबित होता है कि इस तरह का यहाँ पे एक आउटडोर यूनिट रहने वाला है, जिस आउटडोर यूनिट से यहाँ पे टोटल में छः सात कनेक्शन मिलने वाले हैं एंड जो है इस तरह का टोटल में ये काम करने वाला है। तो काफ़ी कुछ चेंजेस फिलहाल यहाँ पे किए जा रहे हैं जियो के air fiber में। कभी बताया गया था कि इस तरह के यहाँ पे जो है डिवाइस देखने को मिलने वाला है, बट यहाँ पे फिर से मॉडेम को भी यहाँ पे चेंज किया गया है, जो राउटर था उसको भी यहाँ पे चेंज किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो अभी ऐसा कुछ फिक्स्ड नहीं है, आने वाले टाइम में हो सकता है कि जियो के air fiber में कुछ और चेंजेस भी किए जाएँ।
लाइट चली गई।
तो जियो के air fiber में जितने भी सारे ये चेंजेस किए जा रहे हैं उससे हम कंज्यूमर्स का क्या फ़ायदा है, तो मैं आपको बता दूं इससे ना हम लोगों को फ़ायदा है ना कुछ घाटा है। बिकॉज पहले भी जियो का air fiber connection लेने के लिए हम लोग को वन थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पे installation कॉस्ट देना पड़ता था एंड अभी भी आप लोग को वन थाउजेंड रुपीज़ का installation कॉस्ट देना पड़ेगा। डिवाइस का पूरा पैसा पहले भी नहीं देना पड़ता था और अभी भी नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। बाकी अगर यहाँ पे जियो की बात करें तो उन लोगों को फ़ायदा होगा बिकॉज यहाँ पे जो है एक ही डिवाइस दिया जाएगा, इससे बहुत सारे मल्टीपल कनेक्शन दिए जाएंगे, तो इससे बेसिकली फ़ायदा ही है कंपनी का, कम installation के लिए बंदे भेजने पड़ेंगे एंड यहाँ पे जो डिवाइस का कॉस्ट होगा वो भी काफ़ी हद तक यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगा। तो इससे बेसिकली फ़ायदा है कंपनी का थोड़ा बहुत। अभी जितने भी सारे डिटेल्स है वो मुझे एक्चुअली एक Jio fiber के बंदे ने ही बताई थी एंड उनका वीडियो भी यूट्यूब पे है, तो आप खुद देख सकते हो उन्होंने इसके बारे में क्या कहा।
कि उस बॉक्स में जो यूनिट है उसमें सात लोग कनेक्शन और लोग ले सकते हैं। अगर लोगों को दूसरे मेरे ही बिल्डिंग में, मेरी सोसाइटी में और लोगों को चाहिए तो उन्हें अलग अलग यूनिट, आउटडोर यूनिट नहीं लगाना पड़ेगा, उन लोगों को भी उसी से ही कनेक्शन मिल जाएगा। अब मैंने उनसे पूछा कि क्या सात लोग जब उसी यूनिट में से लेंगे तो क्या मेरे कनेक्टिविटी कुछ प्रॉब्लम आएगा? तो उन्होंने बताया कि नहीं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और मेरा कनेक्शन मेरे नाम पे होगा और बाकी जो लेंगे उनका कनेक्शन उनके नाम पे होगा। तो उन्होंने मुझे बताया कि आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपको आपकी आईडी आपके नाम पे होगी और बाकी जो सिक्स आपके सोसाइटी में रहते हैं वो उनके नाम पे कनेक्शन अवेलेबल होगा। सो, मुझे इनका प्लान बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारे बिल्डिंग में अगर डिश मतलब कि जो डिश टीवी लगाते हैं वो पूरा एकदम ये हो जाता है, एक इंडिविजुअल लोग ले सकते हैं, वो भी अलग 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 पूरा एकदम टेरेस के ऊपर सभी लोगों का अलग अलग हो जाता है डिश टीवी। तो मुझे ये भी बेनिफिट लगा कि यार अगर मुझे चाहिए तो मैं भी उसमें से कनेक्शन ले सकता हूँ और बाकी लोगों को चाहिए तो वो भी उसमें से ले सकते हैं, जिससे कि जो टेरेस पे ज़्यादा ये नहीं लगेगा, हर किसी का डी टू एच नहीं लगेगा और एक ही यूनिट में सात लोग आठ लोग ले ले रहे ले पा रहे हैं सर्विसेज ये।
तो जितने भी सारे डिटेल्स मेरे पास जियो के air fiber से रिलेटेड थी मैंने आपको बता दिया। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया तो अपनी तरफ से एक लाइक जरूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।